बिल्कुल आसान और नए तरीके के Spring Roll sheet की रेसिपी लेके आई हूँ आप लोगों के लिए, जिससे आप पहली बार में ही एकदम restaurant स्टाइल के Spring Roll बना सकते हैं। देख रहे होंगे ना कितना पतला और कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है sheet. और सिर्फ इतना ही नहीं, इस वीडियो में मैंने एक नहीं तीन तीन तरह के मेथड बताया है, जो भी आपको पसंद हो उससे बना लीजिए। तीनों परफेक्ट मेथड है। और इससे बना रोल कितना क्रिस्पी है, खुद ही इसका साउंड सुन लीजिए। तो सुन लिया ना आप लोगों ने इसका साउंड कितना क्रिस्पी है। तो अगर आप तल के नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसको बेक करके भी खा सकते हैं, वो मेथड भी बताया मैंने इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा जरूर देखिएगा, बहुत सारे टिप्स बताए मैंने। इसको बनाने के लिए दो Cup मैदा ले लिया है, 220 ग्राम है ये। इसमें आधी चम्मच नमक डाल देना है और दो चम्मच तेल भी डाल देना है। अब दो Cup पानी डालना है इसमें, एक बार में पूरा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा डालते जाना है और मिलाते जाना है। इसका जो बैटर है वो बहुत पतला नहीं होना चाहिए और बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, इसी तरह का होना चाहिए। अब इसको ढक करके पंद्रह मिनट रेस्ट करने देना है। अब STUFFING बना लेते हैं। तो STUFFING बनाने के लिए मैंने मैगी चूज़ किया है क्योंकि ये बच्चों बड़ों सबको बहुत पसंद आता है। आप इसकी जगह नूडल्स भी ले सकते हैं। तो जैसे ही पानी उबलने लगे एक मैगी को तोड़ के डाल देना है और हाँ, मसाला इस टाइम नहीं डालना है, वो लास्ट में डालेंगे। तो दो मिनट के बाद जैसे मैगी उबलने लगे इसको छान लेना है और रेगुलर टैप वाटर से एक बार धो देना अच्छे से, ताकि मैगी एकदम खिला खिला रहे। अब थोड़ा सा लहसुन और अदरक को क्रश कर लेना है। अगर नहीं खाते हो तो हटा दीजिएगा रेसिपी से। और एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल ले लेना है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक ही चम्मच तेल लेना है। तेल जैसे गर्म हो जाए इसमें लहसुन अदरक जो कूटा हुआ है उसको डाल देना है और एक मिनट धीमी आंच पे इसको भून लेना है। अब एक प्याज भी कट करके डाल दिया, इसको भी एक मिनट धीमी आंच पे भून लेना है। अगर नहीं खाते हो तो इसको भी हटा दीजिएगा रेसिपी से। अब अपने पसंद की सब्जियां इसमें कट करके डाल देना है। मैंने थोड़ा सा शिमला मिर्च और थोड़ा सा Carrot कट करके डाला है। छोटे छोटे टुकड़े डाले हैं, आप लंबे लंबे भी टुकड़े करके डाल सकते हैं। एक दो मिनट धीमी आंच पे भूनने के बाद इसमें एक छोटी चम्मच Soya sauce डाल देना है और एक चम्मच Chilli sauce डाल देना है और चार पाँच चम्मच Tomato Ketchup डाल देना है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। फ्लेम अभी भी बहुत कम रखा है मैंने, शुरू से लेकर अभी तक मैंने फ्लेम एकदम कम रखा है। अब इसमें मैगी को डाल देना है।
सब्जियों को सिर्फ दो मिनट ही मैंने पकाया था ताकि उसका क्रंच मेंटेन रहे, बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है सब्जियों को। इन सारी चीज़ों को मिलाने के बाद लास्ट में एक Packet Maggi masala डाल देना है। इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है फ्रेंड्स। और इन सारी चीज़ों को मिला लेना है। अगर ज़रूरत लगे तो इसमें नमक डाल दीजिए थोड़ा सा। और ये रहा बहुत ही चटपटा और टेस्टी STUFFING. इसको साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। पंद्रह मिनट हो चुके हैं और बैटर भी रेडी हो गया है। ये देखिए, बहुत पतला नहीं और बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। अब इस तरह का एक थाली ले लेना है जिसमें छेद बना हुआ हो। आप स्टीमर का भी जो स्टीम करने वाला प्लेट है वो भी ले सकते हैं। इसके ऊपर में ये प्लास्टिक का SHEET लगा देना है। ये क्लीन फिल्म है प्लास्टिक वाला, इसको लगा देना है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान और फुल प्रूफ रेसिपी है। पहली बार में आप सक्सेसफुली बिल्कुल restaurant स्टाइल के Spring Roll sheet बना पाएंगे, एकदम पतले पतले खूबसूरत से। तवे पे और नॉन स्टिक पैन में तो हमेशा बनाते हैं, लेकिन ये देखने के बाद आपको वो सब मेथड पसंद नहीं आएगा। और इसी तरह से प्लास्टिक को अच्छे से लगा देना है और ये बिल्कुल तैयार हो गया है SHEET बनाने के लिए। अब किसी बड़े बर्तन में पानी ले लेना है गर्म होने के लिए। मैंने यहाँ कढ़ाई में पानी रखा है। अब पानी गर्म हो रहा है तब तक टिश्यू ले लिया है, दो टिश्यू लिया है, एक के ऊपर रख के इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। इसका क्या यूज़ है वो आपको अभी आगे समझ में आ जाएगा। जैसे ही पानी गर्म हो जाए इसके ऊपर में प्लेट को रख देना है। फ्लेम मीडियम रखना है। जैसे ही प्लेट गर्म हो जाए अब टिश्यू से बैटर को फैलाना है। जी हाँ, टिश्यू का यही यूज़ है। बैटर में थोड़ा-थोड़ा डिप करना है और थोड़े-थोड़े बैटर को फटाफट इस पे फैलाना है। ये बहुत जल्दी ड्राई होने लगता है, काफ़ी पतला होता है, तो काम थोड़ा फास्ट फास्ट कीजिएगा। फटाफट लेना और फैलाते जाना है। बहुत ईजी है ये। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इससे बना हुआ जो SHEET होता है Spring Roll का, वो इतना पतला और इतना तलने के बाद इतना करारा बनता है, बिल्कुल restaurant स्टाइल का। ये बनाने के बाद आप कोई दूसरा मेथड पसंद ही नहीं करेंगे, पहले भी बताया मैंने आपको। तो ये फटाफट ड्राई होने लगता है। अगर आप पहली बार बना रहे हो तो हो सकता है थोड़ा ज़्यादा पतला हो जाए या क्रैक होने लगे, तो आप इसके ऊपर में जहाँ जहाँ क्रैक लग रहा है वहाँ फिर से थोड़ा सा अप्लाई कर दीजिए बैटर को। सिर्फ पंद्रह सेकेंड ही हुए हैं और फ्लेम मीडियम रखा है इस टाइम मैंने। और देख रहे हो ना SHEET सूखने लगा है, तो जहाँ जहाँ भी लग रहा है कि थोड़ा पतला है वहाँ वहाँ थोड़ा सा एक्स्ट्रा बैटर लगा दे रही हूँ मैं। ठीक इसी तरह से करना है आपको। और ये पूरी तरह से अब तैयार हो गया। अब इसके ऊपर में और बैटर नहीं लगाना है।
25 सेकेंड हो गए हैं और ये लगभग तैयार हो गया है। तो साइड को थोड़ा सा चाकू से अलग कर देना है। ये पकने के बाद अपने आप किनारे को छोड़ने लगता है। अब इसको धीरे से निकाल देना है, ओवर कुक नहीं करना है, इसको फटाफट निकाल देना है। ये देखिए कितना आसानी से निकल रहा है और कितना बढ़िया बना हुआ है। तो आप भी पहली बार में ही इस तरह के SHEET बना सकते हैं, एकदम परफेक्ट। ये देखिए मेरी उंगलियां भी दिख रही हैं इसके नीचे से, कितना पतला बना हुआ है ये। अब इसको प्लेट में रख देना है, उसके ऊपर में थोड़ा सा आटा छिड़क देना है ताकि एक दूसरे से चिपके नहीं ये, और टॉवेल से ढक देना, ये बहुत ज़रूरी है कि सूखे नहीं। एक पीस और बना के आपको दिखा देती हूँ। टिश्यू को बैटर में डिप करना है और फटाफट इसके ऊपर में फैलाते जाना है। कोई भी तेल घी वगैरह कुछ नहीं लगाना है इसके ऊपर में, फटाफट इसको फैलाते जाना है। इस रेसिपी में मैंने दो Cup मैदे का यूज़ किया है, उससे पंद्रह सोलह SHEET तो आराम से बन जाएंगे। तो जब भी टाइम मिले आप इस तरह से SHEET को बना के और इसको ठंडा होने के बाद जिपलॉक बैग में भर के वन वीक तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। जब भी यूज़ करना हो आधे घंटे पहले फ्रिज से निकाल दीजिए। थर्टी सेकेंड के अंदर ये SHEET भी बन के रेडी हो गया है। ठीक नाइफ से इसको भी थोड़ा सा किनारे को अलग कर लेना है और फटाफट निकाल देना है इसको। और ये देखिए परफेक्ट SHEET बन के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आप भी बना के इसको ट्राई कीजिएगा, बहुत मजा आएगा आपको बनाने में। अब एक दूसरा मेथड भी आपको दिखा देती हूँ। कलची से एक कलची बैटर को फैलाना है और डोसे की तरह जैसे डोसा बनाते हैं ना, ऐसे गोल गोल घुमाते हुए इसको पतला फैला देना है। ये भी बहुत अच्छा मेथड है। तो इस तरह से इसको फैलाने के बाद इसको सूखने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। इस साइड में थोड़ा सा लटक रहा है, इसको मैं निकाल दे रही हूँ ताकि एकदम गोल शेप हो जाए। अब जैसे ही ये पूरा सूख जाए, लगभग तीस चालीस सेकंड में ये सूख जाएगा, इसको निकाल देना है और बन गई SHEET. तो ये भी बहुत अच्छा मेथड है, अगर आप चाहें तो इसको भी आजमा सकते हैं। अब तीसरा मेथड है जिससे आप पैन या तवे पे बना सकते हैं SHEET. तो इसके लिए बैटर थोड़ा पतला होना चाहिए। तो आधा Cup बैटर लिया है, इसमें वन फोर्थ Cup पानी डाल दिया है और इसको मिला लेना अच्छे से, इस तरह का हो जाना चाहिए। अब एक नॉन स्टिक पैन या तवा ले लीजिए और इस पे बैटर को डाल के ऐसे फैला देना है पतला पतला सा। इसका साइज भी खुद पे डिपेंड करता है, अगर बड़ा बनाना हो तो थोड़ा सा और बैटर को डाल दीजिए और फैला दीजिए। एक मिनट तक धीमी आंच पे सिकने देना है इसको। एक मिनट के बाद ये तैयार हो गया। ये देखिए कितना बढ़िया SHEET बन के तैयार हो गया है। तो आप इस तरह भी बना के ट्राई कर सकते हैं। एक के ऊपर एक रखने के पहले थोड़ा सा आटा छिड़क देना है और इसको ढक देना है, बहुत ज़रूरी है ये। अब थोड़ा सा GLUE बना लेते हैं। इसके लिए दो चम्मच मैदा लेना है, दो चम्मच Cornflour और दो तीन चम्मच पानी डाल के अच्छा सा इसका पेस्ट तैयार कर लेना है।
और अब फाइनली Spring Roll बनाते हैं। तो इसके लिए एक SHEET ले लिया, देख रहे होंगे ना कितना पतला है ये। इसके बीच में एक दो चम्मच STUFFING को रख देना है। अब हाफ ऊपर वाले SHEET में किनारे की तरफ थोड़ा थोड़ा GLUE लगा देना है। अब इसको फोल्ड करते हैं। फोल्ड करने के लिए दोनों किनारों को ऐसे ही फोल्ड कर देना है। GLUE लगने की वजह से ऊपर वाला जो शिरा है वो अपने आप चिपक जाएगा अच्छे से। अब इसमें ऊपर में भी थोड़ा थोड़ा सा GLUE लगा देना है। GLUE लगाने के बाद इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। बहुत ही आसान है, ऐसे गोल गोल घुमाते हुए मोड़ते जाना है और GLUE लगने की वजह से सब अच्छे से एक दूसरे में चिपक जाएगा। और ये देखिए बन गया अपना Spring Roll. कितना सुंदर लग रहा है ना। और ठीक इसी तरह से Spring Roll बना के रेडी कर लिया है मैंने तलने के लिए। तो तलने के लिए सबसे पहले तेल को गरम कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। जैसे ही तेल गरम हो जाए इसमें इसको डालना है और घुमा घुमा के मीडियम फ्लेम पे सेक लेना अच्छे से जब तक कि गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अगर आपको ऑयली फूड नहीं पसंद है तो आप इसको बेक भी कर सकते हैं। इस कच्चे Spring Roll के ऊपर में थोड़ा सा Oil से या बटर से ब्रश कर दीजिए और 200 डिग्री पे 15-20 मिनट के लिए इसको बेक कर लीजिए। बिल्कुल करारे करारे Spring Roll बनके तैयार हो जाएँगे। तो ये देखिए ये भी तल के तैयार हो गया और कितना बढ़िया दिख रहा है। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसको निकाल देना है। अब गर्मा गर्म इस चटपटे करारे नाश्ते को चटनी सॉस के साथ एंजॉय कीजिए। बहुत ही बढ़िया बना हुआ है, देख रहे हैं ना कितना अच्छा कलर आया है और परफेक्ट शेप पे होल्ड किया है। कितना करारा है, इसका साउंड भी सुन लीजिए। तो सुना आप लोगों ने कितना क्रंची है ये, और इसके अंदर की STUFFING तो एकदम लाजवाब है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और एकदम चटपटा बना हुआ है। अब खा के इसका साउंड भी सुनाती हूँ आपको कि कितना करारा है ये। तो फ्रेंड्स मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आया। आप लोगों को कैसा लगा ये कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। बाय।